एलो एंड वेलकम डियर फ्रेंड्स आपका स्वागत इंडियन वेब गुरू चैनल पर इस वीडियो में हम बात करेंगे X-ray technician course क्या है? इस course को कैसे करते हैं? इस course को करने में कितना फी लगता है? इस course को करने के बाद job scope क्या है? इस course को करना फाएदे मन्द होगा? तो आज की इस वीडियो में हम पूरी जानकारी एक्सरे टेक्निशन कोर्स के बारे में ही बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं पहले हम जानेंगे कि एक्सरे टेक्निशन क्या है एक एक्सरे टेक्निशन का मुख कार्य एक्सरे आधी करते समय रेडियो एक्टिव किरनों से मरीज और आसपास के लोगों का बचाव करना होता है और अन्यकार यह है कि रेडियो ग्राफिक उपकरनों एब मशीनों की देखवाल करना होता है इसके अलावा एक्सरे टेक्निशन के पास मरीज को समझने की शमता, हाड़ वर्किंग, सतरकता और धर्यका होना भी आवश्यक है एक्सरे टेक्निशन पेरामेडिकल में आने वाला मुख्य कोर्स है एक्सरे टेक्निशन is most popular course of paramedical field यह कोर्स मुख रूप से दो ब्रेंच में आते हैं पहला दिपलोमा इन रेडियोलोजी और एक्सरे टेकनोलोजी दूसरा बैचलर इन रेडियोलोजी और एक्सरे टेकनोलोजी अब बात करते हैं कि इस कोर्स की एलिप्सलिटी क्या है योग्यता क्या है डिप्लोमा इन एक्सरे टेकनोलोजी के लिए 12th pass with biology 45% मार्क्स के साथ होना चाहिए। वही बात करें बैचलर इन एक्सरे टेकनोलोजी की तो इसमें भी 12th pass with biology 45% मार्क्स के साथ होना चाहिए। अगर यदि course भी की बात करें तो आपको डिप्लोमा इन एक्सरे टेकनोलोजी कोर्स को करने में प्राइवेट कोलेज से 40,000 से 50,000 per year फिस लगती है और बैचलर कोर्स की बात करें तो इस कोर्स को करने में 50 से 60,000 per year लगती है। अब बात करते हैं जॉब एसकोप की इस कोर्स को करने के बाद आप प्राइबिट होस्पिटल, गौर्रमेंट होस्पिटल, नर्सिंग होम एक्तियादी जगा काम कर सकते हैं सेलरी की बात करें तो एजब फ्रेशर आपको 10,000 से 12,000 मिलेंगे एजब फ्रेशर का मतलब की आपको सुरुवाती दोर में 10,000 से 12,000 सेलरी मिलेंगे और उसके बाद जिस तरह आपकी एक्सप्रियंस बढ़ेगी आपकी सेलरी भी इंक्रीज होती जाएगी अगर आप गवर्मेंट जॉब करते हैं तो आपको सेलरी 30,000 के एभब मिलेगा तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें यदि आपकी इस कोर्स से रिलेटेड कोई भी गवरी है तो कोमेंट में पूछ सकते हैं धन्यवाद